केंद्र समेत देश के सभी हाईकोर्ट को सुप्रीम कोर्ट का नोटिस। नमस्कार, Zoom News में आपका स्वागत है। मैं हूं सद्दाम अली। सुप्रीम कोर्ट ने यौन अपराधों और दुष्कर्म के मामले में देश की आपराधिक न्याय प्रणाली का मूल्यांकन करने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र, राज्य सरकारों और केंद्र शासित प्रदेशों को नोटिस जारी कर जवाब मांगा है। क्या है पूरा मामला, आइए देखते हैं।
सुप्रीम कोर्ट ने यौन अपराधों और दुष्कर्म के मामले में खुद ही संज्ञान लिया है। सुप्रीम कोर्ट ने देश के सभी हाईकोर्ट से इस मामले से जुड़ी जांच करने, सबूत इकट्ठा करने की प्रक्रिया और मामले से जुड़े तथ्यों का ब्यौरा देने को कहा है। Chief justice S A Bobde ने बुधवार को केंद्र सरकार से गृह सचिव के जरिए इस मुद्दे पर अपना जवाब फाइल करने को कहा। वहीं राज्य सरकारें और केंद्र शासित प्रदेश अपने मुख्य सचिवों के जरिए जवाब दाखिल करेंगे। इसके बाद अदालत ने मामले की अगली सुनवाई 7 फरवरी 2020 को तय कर दी। इस तारीख तक सभी को अपना जवाब दाखिल करना होगा। इसके साथ ही एडवोकेट सिद्धार्थ लूथरा को सुप्रीम कोर्ट ने न्याय मित्र नियुक्त किया है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि निर्भया मामले में देश की अंतरात्मा को झकझोर दिया था। ऐसे मामले में कार्रवाई और फैसले में देरी से लोगों के मन में चिंता और अशांति पैदा होती है। इसी वजह से लोग आंदोलन करते हैं। कोर्ट ने कहा कि दुष्कर्म की स्थिति में कानून के प्रावधानों को पूरी तरह लागू करने के लिए उपलब्ध सूचनाओं और परिस्थिति का एक साथ अध्ययन करना होगा। इसके साथ ही राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद का एक बड़ा बयान सामने आया है। 6 दिसंबर को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने राजस्थान के जोधपुर में कहा था कि महिला सुरक्षा एक गंभीर मुद्दा है। पॉक्सो एक्ट के तहत दुष्कर्म के दोषियों को दया याचिका दायर करने का अधिकार नहीं होना चाहिए। संसद को इस मामले की समीक्षा करना चाहिए। बता दें कि अप्रैल में पॉक्सो एक्ट में संशोधन को राष्ट्रपति की मंजूरी मिली थी। अप्रैल में राष्ट्रपति ने पॉक्सो एक्ट में संशोधन को लेकर लाए गए अध्यादेश को मंजूरी दे दी थी। इसके मुताबिक 12 साल से कम उम्र के बच्चों से दुष्कर्म करने वालों को मौत की सजा तक का प्रावधान है।